नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त sonusharma। साथियों, हमारे साथ एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जिनके जीवन में पत्नी का, लुगाई का कोई सुख नहीं लिखा गया। साथियों, लगातार वो शादी करते हैं और उनकी पत्नी इनको परेशान करती है, तंग करती है। पहले इन्होंने शादी की, उस उस लड़की ने, उस इनकी पत्नी ने इनको तंग किया, तलाक देकर चली गई। उसके बाद में इन्होंने दूसरी शादी की, तो दूसरी शादी करने के बाद में इनकी पत्नी अब अपने माता पिता का बहाना लगाकर अब कहीं दूसरी जगह रह रही है और इनसे बिना तलाक लिए अब ये बहुत ज़्यादा परेशान है, हैरान है और गुजारिश कर रहे हैं कि कृपया करके उस लड़की से मेरा पीछा छुड़ाया जाए। जानते हैं पूरी कहानी क्या है, पूरा मामला क्या है। नमस्कार जी, क्या नाम है?
सर मेरा नाम शिंदर सिंह है जी।
हाँ जी।
मैं पिता का नाम सरदार महेंद्र सिंह है, मैं गांव मोहिद्दीन का रहने वाला हूँ जी।
हाँ।
सर मेरी पहली शादी 2010 में हुई थी और 2017 में तलाक हुआ था जी। बिना वजह उसने मेरे पर ऊपर केस डाला, जिसके मैंने कोर्ट में सभी वो जो कार्रवाई है जी वो दे रखी है जी। मुझे वहाँ भी कोई इंसाफ नहीं मिल रहा जी। एक मेरी बच्ची है जी सर, जो करीबन सात साल की। एक लड़का था जी सर, जो जिन्होंने इन्होंने मेरे पेट में मरवा, उसके पेट में मरवा दिया जी। इनके माँ बाप है जी और इसका जीजा है जो पहले जनता भवन अस्पताल में आए थे जी, फिर सरकारी अस्पताल में आन के इनके गल पड़े, जिसमें पेट उनकी लात लगने से पेट से वो बच्चे की मौत होगी। बाद में मैंने आशा रानी का जो ऑपरेशन करवाया सर, वो है जी अपने बीकानेर अस्पताल में।
नहीं, आप ये बताओ, जब दूसरी शादी हुई, पहली शादी होगी, तलाक हो गया, अब दूसरी शादी हुई तो उसके बाद में क्या दिक्कत आई?
हाँ जी, हाँ जी। सर मेरी दूसरी शादी अठारह अट्ठाईस नौ को उन्नीस को हुई थी।
लव मैरिज हुई थी आपकी?
हाँ जी, कोर्ट गुरुद्वारा में फेरे हुए थे, जिसमें सर मेरे शादी करवाई थी।
आपने अपने पसंद से की थी, उन्होंने भी पसंद किया आपने?
हाँ, उन्होंने पसंद किया था जी सर। गुरुद्वारा में हमें लड़की दिखाई गई थी, जो जी जसविंदर कौर है जी सर, बूदगढ़ की, उसकी उन्होंने हमारी शादी करवाई है सर। गुरुद्वारा में हमारे को लड़की दिखाई गई सिरसा जिले में, हमने एक दूसरे को वहाँ पसंद किया सर। बूदगढ़ गांव में हमारे फेरे हुए। उसके बाद जो लड़की शालू है जी सर, वो मेरे को बहुत ही ज़्यादा तंग व परेशान करने लगी, जिसकी मैंने कई दरखास्तें।
किस तरीके से परेशान तंग करने लगी?
सर वो कहती थी कि आप मेरी ज़मीन जो है जायदाद है वो मुझको मेरे नाम लगाओ और मेरे बच्चे को नाम लगाओ। और जो उसके जो जीजा हैं कुलदीप कुमार, उसकी बहन और उसके फुफ्फड़ हैं, वो भी मुझे बहुत तंग व परेशान करते थे ही।
घर आकर परेशान करते थे?
हाँ, घर आन के परेशान करते थे सर। मेरे घर से जो भी सामान होता था वो उठाकर ले जाते थे ही सर। और ये कहते थे कि आप अपनी जमीन जायदाद बेचकर हमारे नाम लगवाओ। और मैंने पहले पति को फांसी देकर मारा है, अब तुझे भी फांसी देकर मारूंगी। और इस तरह सर मैंने कई बार महिला मंडल में भी उसके खिलाफ दरखास्त लगाई थी, वहाँ उन्होंने हमारे साथ राजीनामा किया। बाद में वही घर घर में आकर वही झगड़ा करती है, करने लगी सर। दो हज़ार अट्ठाईस में हम बच्चों को देने गए थे जी, फतेह अठारह में बीस में जी।
अठारह में। अच्छा बीस में। हम्म।
सर वहाँ भी इनके जो जीजा वहाँ आए कोर्ट में आए मेरे गल पड़े जिसके गवाह मेरे दो गवाह हैं जी।
हम्म।
मैंने एफ आई दर्ज करवाई थी इनके ऊपर जी। उसके बाद ये मेरे घर नहीं आई।
हम्म।
फिर इन्होंने कहा कि मैं तलाक लेना चाहती हूँ। इन्होंने फतेहाबाद में सर वो मेरे
तलाक क्यों लेना चाहती है? पूछा नहीं आपने?
नहीं ये मैं पूछा नहीं मैंने भी क्यों लेना चाहती क्योंकि जब हम घर से राजी हुआ गए गए तो सर इनके जीजा और बहन ने ये मेरे पास जब हमारी लड़ाई हुई कोर्ट में मैंने इसके ऊपर एफ आई दर्ज की।
हम्म।
उसके बाद सात दस को इन्होंने हमारे ऊपर दरखास्त दी थी महिला मंडल में हम वहाँ गए थे। सर इन्होंने कहा कि मैं तलाक लेना चाहती हूँ लेकिन उसके बाद इन्होंने ना तो कोई वर जवाब दिया और किसी तरह का भी नहीं। अब ये सर तीसरी शाद चौथी शादी करके बिना शायद तलाक के गांव चुग्गे अली में बैठी है जी जिसका नाम चंद्र प्रकाश है और पिता का नाम करमचंद है जी। अब ये कह रही है कि बयानों में ये कह रही है कि मैं अपने माँ बाप के पास बैठी हूँ। माँ बाप का इनका कोई आना जाना नहीं है सर।
अब आपकी पत्नी ने आपके लिए भी चौथी शादी कर ली।
हाँ जी चौथी शादी कर रखी है जी क्योंकि पहले ये उन्होंने इनके ससुर
नहीं उन्होंने चौथी शादी की आपके दिल पर क्या बीत रही होगी?
सर हमें तो जैसे बताया गया इनके पहले ससुराल वाले थे जिससे साथ इन्होंने मैरिज की उन्होंने ये बताया कि इनका जो मेरा बच्चा मरवाया है इनके नाजायज संबंध थे वहाँ जो डेयरी वाला था ये सर वहाँ कोई होगा सर मुझे नहीं मालूम जिस तरह मुझे बताया।
नहीं बार बार आपको धोखा मिलता है महिलाओं द्वारा आपकी पत्नी द्वारा तो क्या ऐसी बात नजर आ रही है अभी आपको धोखा क्यों मिल रहा है?
सर देखिए या तो किस्मत ऐसी है मेरे पास सबूत भी हैं हर एक चीज़ है मेरे पास।
भाई आपकी किस्मत में लुगाई का सुख नहीं है। मैं
हाँ जी वो तो आज जैसे हो सकता है मैं नहीं जानता ही।
हम्म।
मेरे पास इतने सबूत होते हुए मैं अदालतों के धक्के लगा रहा हूँ बच्चे को मिल नहीं पा रहा हूँ। क्या मैं पूछना चाहता हूँ कि कौन सी है कोई तो सबूत दो ना भी हमारे लिए।
नहीं आपको कैसे पता भी आपकी पत्नी चौथी शादी कर कर दूसरे लड़के के साथ रह रही है?
सर मैं उनका घर बार भी देख के आया हूँ और मेरे पास पक्के सबूत भी हैं
हम्म। एक
सर जो मैं साबित कर सकता हूँ कि वो यहाँ रह रही है वो उसका घर भी देख के आया हूँ लोहड़ी वाले दिन उनके घर भी गया था ही मैं उनका घर बार देख के आया हूँ। चुगे अली टोए के ऊपर स्कूल के सामने घर है जी और मैंने वहाँ छानबीन भी की कईयों से पूछा भी। जिस हाँ जी बिल्कुल हम घर जाकर देखे।
तो घर जाकर भी देख के रहे हो आप? तो कुछ बोली नहीं आपकी पत्नी?
नहीं मैंने उनके बाहर से घर से देखा अंदर नहीं गए।
हम्म।
और कई जनानियों से मैंने पूछा इसके बारे में एक छोटे से बच्चे से पूछा उसने बताया कि ये शालू नाम की लड़की चुग गांव अपने अली सदर की यहाँ रहती है करीबन पौने दो साल हो चुके हैं जी और मेरी पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही।
अब आपकी शासन प्रशासन से क्या गुजारिश और विनती है एसपी साहब से क्या गुजारिश?
सर मेरी यही गुजारिश है कि जो भी दोषी हैं उन दोषियों को सजा दी जाए उन पर इंसाफ करे क्योंकि आगे किसी और के साथ ऐसा ना हो। मेरे तो जो साथ हुआ हुआ जी सर किसी ऐसे गरीब या और किसी मजदूर आदमी के साथ ऐसा ना हो यही मेरी प्रशासन से गुजारिश है।
नहीं मैं जैसे केस से हटकर नॉर्मल आपसे बात करता हूँ भाई महिलाओं को इतने बड़े अधि, अधिकार दे दिए गए हैं वो जी चाहे किसी के साथ रहने लग जाती है अपने पति को धोखे पे धोखा देती है तो क्या आपका विचार क्या है इस मामले
सर ये बहुत गलत बात है जी आदमी को भी उतना ही अधिकार बराबर चाहिए।
औ- औरत जाके
आपको तो अधिकार मिला हुआ है, आपने दो दो शादी कर ली।
सर कहाँ तो मैंने तो एक मजबूरी में की है जी।
अच्छा।
सर ये उन्होंने कहा कि चल, मैंने तो ये सोचा कि मेरा घर बस जाएगा, भी घर बसाने के लिए चल आगे कोई सुख हो जाएगा को होगा।
हम्म।
सर मैंने ब- अपनी पहली बच्ची पत्नी को भी हाथ जोड़कर जज साहब के सामने कहा था कि आप घर बसा लो। जज साहब के सामने वो कहने लगी मैं घर में जाकर स्प्रे भी लूंगी। जज साहब ने कहा कि अगर ये स्प्रे मिलेगी फिर भी आपके ऊपर पड़ेगी। मैंने जज साहब से हाथ जोड़कर कहा कि अगर ये मर जाएगी तो मेरे ऊपर पड़ेगा, इससे मेरे बच्चे की ज़िंदगी खराब हो जाएगी।
हम्म, इससे अच्छा भी पेंडे छुटा।
हाँ, इससे अच्छा यही है कि पैंडा डालो, कम से कम मैं अपने बच्चे की परवरिश तो कर सकूं, बच्चे का भविष्य तो ना खराब करूं।
हम्म, अब दूसरी पत्नी उनके घर आप गए हो भाई, सास ससुर से बातचीत की आपने?
सर उसकी ना तो माँ है और ना ही बाप है ये। पहले शादी उन्होंने घर से बिना पूछे थी, उनका माँ बाप का कोई आना जाना नहीं है। चाहे आप उनके किसी भी परिवार के चाहे पंचायत के किसी भी मेंबर को आप बुला लो, वो मैं यही कहेंगे पंचायत का मैं आपको सरपंच का नंबर दे सकता हूँ, उनके परिवार के नंबर दे सकता हूँ, आप उनसे बात कर सकते हो, वो वहाँ नहीं रह रही।
ठीक। साथियों आप देख सकते हैं हमारे साथ शख्स हैं जो अपनी पत्नी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और लगातार इनके जीवन में पत्नी का सुख लिखा हुआ नहीं है। साथियों लगातार जब भी शादी करते हैं इनकी पत्नी इनको धोखा देकर चली जाती है। अब इनका बहुत गंभीर और बहुत बड़ा आरोप है कि इनकी पत्नी अब चौथी बार किसी लड़के के साथ बैठी है और वो भी नाजायज़ तरीके से, जबकि इनसे कोई तलाक नहीं लिया, कोई कोर्ट में कोई केस नहीं किया गया, लेकिन फिर भी नाजायज़ तरीके से बैठी है, तो इनको न्याय दिलवाए जाए। सभी साथियों से गुजारिश है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद, शुक्रिया।